हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। भारतीय विद्या भवन शारदा विद्या मंदिर से VACANCY का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। सभी राज्यों के कैंडिडेट यहां पर आवेदन कर सकते हैं। Senior school teachers nine to twelfth की VACANCY है। मिडिल स्कूल टीचर में सिक्स टू टेंथ क्लासेस की, जूनियर स्कूल टीचर की अगर हम बात करें तो वन टू फाइव टीचर्स के लिए यहाँ पर VACANCY जारी की गई है। जूनियर स्कूल्स के लिए केवल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगी, बाकी में मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए नोटिफिकेशन देख लेते हैं, किस राज्य की VACANCY है, क्वालिफिकेशन क्या मांग रहे हैं, कितने वर्ष तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। last date जो है वो 19 मई 2024 रहेगी। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को विज्ञापन दिखा देती हूँ। विज्ञापन के अंतर्गत सबसे पहले क्वालिफिकेशन देखेंगे सब्जेक्ट वाइज। भारतीय विद्या भवन आर के शारदा विद्या मंदिर की ये VACANCY है और इसमें जो है केजी से twelfth with strength of 1926 students इसमें जो है वो अभी पढ़ाई कर रहे हैं। पोस्ट की यदि हम बात करें, senior school teacher chemistry nine to twelfth classes के लिए 35 ईयर तक के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। कोई फीस नहीं लगेगी आवेदन के समय। मास्टर डिग्री केमिस्ट्री में होनी चाहिए 60% मार्क्स के साथ में, डिग्री या डिप्लोमा टीचिंग में, यानी आपने बीएड किया हो और तीन साल का जो है इसमें अनुभव सीबीएसई स्कूल में पढ़ाने का आपके पास होना चाहिए। साथ में सीटेट या टेट आपका क्वालिफाई हो। आपने आपके राज्य का टेट क्लियर किया है तो भी आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। आपने central teacher eligibility test qualify किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है मिडिल स्कूल के लिए 30 साल तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। इंग्लिश सब्जेक्ट के लिए six to tenth class, master degree English में एटलीस्ट 60% मार्क्स के साथ में बीएड होना चाहिए या कोई डिप्लोमा आपने किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तीन साल के अनुभव के साथ में सी टेट या टेट क्वालिफाई होना चाहिए। Junior school teacher EVS environmental studies जिसमें क्लास वन टू फाइव केवल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकती हैं, बाकी मिडिल में और सीनियर स्कूल में मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसमें 30 साल उम्र है जूनियर स्कूल टीचर के लिए। कंप्यूटर टीचर की भी VACANCY है, दोनों में ही जो है केवल फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकती हैं। ईवीएस के लिए बीएससी 60% मार्क्स के साथ में डिग्री या कोई भी डिप्लोमा, ठीक है। अभी इन्होंने जो है कोई भी डिग्री आपके पास हो, यानी बीएड है आपके पास, बीएसटीसी है, आपने जो है बीटीसी किया है, डीएड किया है, डीएलएड किया है, ठीक है, तो आपने डिग्री या डिप्लोमा कोई भी जो है टीचिंग लाइन का किया है तो आप बिल्कुल यहाँ पर आवेदन करने के योग्य हैं, लेकिन तीन साल का कम से कम अनुभव होना चाहिए। सी टेट और टेट भी क्वालिफाई होना जरूरी रहेगा। कंप्यूटर टीचर के लिए मास्टर डिग्री आपका होना जरूरी है। Music teacher Hindustani classical vocal के लिए उम्र 45 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें मास्टर डिग्री म्यूजिक में आपकी हिंदुस्तानी वोकल में होनी चाहिए और इसमें भी जो है तीन साल का अनुभव आपका रहेगा म्यूजिक में। इलेवन ट्वेल्थ में आपने कहीं पर भी जो है इसमें टीचिंग की है सीबीएसई स्कूल में, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो vacancy किस राज्य की है? रायपुर छत्तीसगढ़ से यह vacancy है। भारी राज्य के कैंडिडेट बिल्कुल आवेदन कर सकते हैं। स्कूल की वेबसाइट का लिंक जो है आप लोगों को यहीं पर विज्ञापन में मिल जाएगा। ईमेल एड्रेस आपको यहाँ मिलेगा, फोन नंबर भी आपको यहाँ पर मिलने वाला है। कैसे अप्लाई करना है तो चलिए ये देख लेते हैं। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट रहेंगे अपना जो है डिटेल सीवी ईमेल करना है आप लोगों को principal at the rate B V B Raipur dot org, ठीक है। इस पर आप लोगों को अपना डिटेल्ड सीवी भेजना रहेगा। अपना पोस्ट किस सब्जेक्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं ये जरूर मेंशन करिएगा। 19 मई last date रहेगी। इंटरव्यू रहेगा, परीक्षा नहीं है तो इंटरव्यू के लिए इन्होंने बता दिया है कि जो भी कैंडिडेट इंटरव्यू के लिए जो है आएंगे उनको यहाँ पर जो है आ, ट्रेन फेयर, थर्ड एसी और बस फेयर, ठीक है, तो ये आपको जो है बिल्कुल मिलेगा। Salaries will be the best as per current standard. तो सैलरी जो है, जो भी पोस्ट है उसके अकॉर्डिंग जो सैलरी रहती है, जितने भी बड़े स्कूल हैं जैसे डीपीएस है, एनवीएस है, ठीक है, इसमें जो भी सैलरी रहती है वही आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाली है। साथ में जितना एक्सपीरियंस आपका ज़्यादा रहेगा, जितने सालों का, उतनी ही सैलरी जो है वो आपकी अधिक रहेगी, ठीक है। इसमें ये बिल्कुल साफ-साफ लिखा हुआ है। तो ये काफ़ी अच्छी vacancy है। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं, कोई भी डिग्री डिप्लोमा आपने टीचिंग लाइन का किया है, मास्टर डिग्री किया है, सीनियर टीचर के लिए अप्लाई करेंगे। सी टेट टेट क्वालिफाई होना चाहिए तीन साल के अनुभव के साथ में। और मिडिल स्कूल के लिए अप्लाई करेंगे, जूनियर स्कूल के लिए बीएससी वाले अप्लाई करेंगे। डिप्लोमा और डिग्री आपका टीचिंग में यानी बीएड, बीएसटीसी, डीएड, डीएलएड आपका जो है होना चाहिए। तो चलिए, ऐसी ही जो है vacancy और भी राज्यों की आती है, आप लोगों को सूचना वीडियो के माध्यम से मिलती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। जो भी वीडियो जैसे ही बनते हैं आप लोगों तक सूचना यूट्यूब के माध्यम से पहुंचेगी। Thank you.